नमस्कार दोस्तों मैं सोनो प्रजपती आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल उमा ब्यूटी अकैडमी इंडिया में दोस्तों आज का जो मेरा हेर केर टिप्स नमबर 7 है वो ये है यूज जी कॉम फोर टेंगल फ्री यूर हेर मतलब जब आपके बाल शैंपू के बाद गीले होते हैं और आपके अपने बालों को टैंगल फ्री करते हैं तो आपको हमेशा अपने बालों को टैंगल फ्री करने के लिए जी कॉम का यूज करना है जी कॉम कौन सी कॉम होती है जो मोटे दातों वाली कंगी होती है उसको हम जी कॉम बोलते हैं उसे से आपको अपने बालों को टैंगल फ्री करना है आपको अपने बालों को टैंगल फ्री करने के लिए गिले बालों को कभी भी fine teeth कॉम नहीं चलाना है अगर आप fine teeth comb चलाएंगे तो आपके बाल तूटते हैं और उनमें hair fall की समस्या बढ़ जाती है अगर आपको अपने बालों को tangle free करना है तो आपको हमेशा z comb के साथ ही अपने बालों को सुलजाना पड़ेगा इससे आपके बाल तूटने से बचेंगे और आपको कोम किस तरह से करना है आपको बालों को tangle free करने के लिए आपको जो z comb होता है उसे down to up मतलब नीचे से सुलजाते सुलजाते आपको उपर जाना है बहुत सारे लोग क्या करते हैं वो fine teeth comb के साथ direct उपर से कंगी लगाना शुरू करते हैं उसे क्या होता है कि जो उनके बालों में छोटी छोटी नौट्स होती है वो धीरे धीरे करके बड़ी नौट्स बन जाती ह हैं और जब वो अपने बालों को pressure से tangle free करते हैं तो उसमें उनके बाल तूट कर बाहर आ जाते हैं आपको अपने बालों को tangle free करने के लिए नीचे से सुलजाते सुलजाते मतलब down to up जाना है और जहां आपकी नौट लगे उसे easily अपने हाथों से सुलजा लेना है उसे क्य क्या होगा आपके बाल तूटने से बचेंगे और आपके बालों में hair fall की समस्या कम हो जाएगी दोस्तों कैसा लगा मेरा आज का ये tips के वीडियो आशा करता हूं आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छे लगते हैं तो beauty से related, makeup से related या फिर hair से related courses करने हैं तो आप मेरे ऊपर दिये गए number 9560177892 पर मजो call कर सकते हैं और अपनी classes join कर सकते हैं दोस्तों मिलेंगे एक और नई वीडियो में एक और नए topic के साथ तब तक अपना ख्याल रखेगा अपने देश का ख्याल रखेगा परिवार का ख्याल रखेगा देश को साफ रखेगा सुच रखेगा और प्लांट जरूर लगाएगा दोस्तों वंदे मातरम